आज की इस वीडियो में हम करने वाले हैं मरजावा सीरिस का कॉंसेप्ट आर्ट 2 अपलोड करी दिया है अगर आपने नहीं देखा हो तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूगा एंड वहां से जाकर देख लेना और गाइस जिस लोग ने देखा होगा टुटोरियल तो मैंने उस वीडियो में आपको बताया था कि फोटो बनाने के बाद आपको मुझको इंस्टाग्राम पर टैक करना है तो वैसा ही इस फोटो के साथ भी आपको करना है पिछले फोटो को भी बहुत सारे लोगों ने बनाने के बाद मेरे पास टैक किया और मैंने सारे ही फोटो को लगबग लाइक भी किया था और उस मेंसे जो मुझको बैस लगे थे वो मैंने अपनी इंस्टाग्राम की स्टोरी पर भी लगाए थे तो कुछ स्टोरी आपको यहां पर स्किलिंग पर दिख रही होंगी तो यह आप देख सकते हैं मैंने कुछ स्टोरी यहां पर मेंशन की थी and guys आप ये फोटो को भी बनाने के बाद आप Instagram पर मुझको tag कीजीगा अगर आपका फोटो मुझको पसंद आएगा तो मैं Instagram पर जरूर से mention करूँगा अपनी story में so guys अब जादर नहीं मिसना करते हुए वीडियो को start करते हैं let's do it so yeah guys so यह हमारा background open हो चुगा है Pixar application के अंदर and इसके बाद हम जाएंगे add photo में and अपने photo के cutout को लेकर आएंगे and guys मैं आपको बता दूँ जैसा कि मैंने आपको पिछली वीडियो में बताया था कि आपको shoot कि step से कराना है same वैसा ही process करके आपको shoot कराना है and इसके बाद आपको अपने cutout को यहाँ पर लेकर आना है so guys आपको अपने cutout को एकदम perfectly set करना है जैसा कि मैं आपको दिखा रहा हूँ इसी type से आपको बिल्कुल same इसको set कर लेना है and set करने के बाद आप मेरे hand देख सकते हैं बिल्कुल खाली है लेकिन मुझको कुछ इसमें पकड़ना है तो मैं simply जाऊँगा add photo में and एक png को लेकर आऊँगा जिसमें मैं की एक हाथ में डंडा पकड़ूँगा so मैं fine कर लेता हूँ तो यह रहा हो वो png इसको हम कर लेते हैं add add करने के बाद आपको इसको perfectly set करना होगा जैसा की मैं कर रहा हूँ बिल्कुल same process ऐसा ही आपको अपनाना है and same इसी type से कर लेना है and guys इतना होने के बाद आपको फिर से add photo में जाना है and again वही वाली png को लेकर आना है and guys अब हम दूसरे part को यहाँबर लगाएंगे तो इसको हम simply add कर लेते हैं and नीचे वाले part को आपको इसके hand के नीचे लगाना है ताकि यह लगना चाहिए कि वह पीछे से भी निकल रहा है तो कुछ इस type का feel देना है आपको तो यहां से extra part को आपको remove कर लेना है and remove करने के बाद यहां पर आपकी finger से भी इसको remove करने के बाद brush पर जाकर इसकी hardness full रखिएगा and इसको यहां से इस type से चला दीजिएगा and चलाने के बाद आपको simply कर दिना है right पर click and यह हो जाएगा एक्तम done and इसके बाद हमारा जो वाकी का work है वो हम कर देंगे so अब हमको जाना है add photo में and add photo में जाने के बाद अब हमको rain drops and कुछ water particles add करना है इसमें blend करके जो कि हमारे photo को काफी realistic look देंगे so guys सबसे पहले हम इसको add करेंगे and add करने के बाद आपको सबसे पहले इसको crop करना है नीची वाला इस सेरी को and आपको right पर click करने के बाद इसको full image पर set कर दीजिएगा and blend कर दीजिएगा screen mode पर so guys यह रही ran की drops and हम इसको कर लेंगे add add करने के बाद आपको इसको full screen पर set कर देना है and set करने के बाद आपको इसको blend करना है screen mode पर blend करने के बाद आपको जाना है effects बाले option में जो की effects बना हुआ होता है इस option में आपको blur option choose करना है and इसके अंदर lens blur and आपको radius की quantity को कम कर लेना है and lightness को बिल्कुल zero and आप right पर click कर दीजिए and इसके बाद आपको eraser पर जाना है and इसकी hardness opacity को कम करके आपको full image पर एक बार इसको apply करना है कुछ इस type से and इसके बाद काफी अच्छा लुक आएगा and आप right पर click कर दीजिए click करने के बाद अब हम को करना है image को save तो draw tool में जाकर आप इसको simply से कर लीजिए and बाकी काम अब हमारा बचा हुआ है जो करेंगे हम lightroom में तो अब हम इसको save करने के बाद open हो जाते हैं lightroom में so guys हम simply open हो चुके हैं ने lightroom application के अंदर इसके अंदर आपको जाना है sun वाले icon पर and contrast को आपको increase करना है and इसके बाद आपको highlights को भी increase करना है and अब आपको second option पर move कर लेना है जो की thermometer वाले आपको colors वाले option पर जाना है and इसके बाद आपको mix tool पर चले जाना है and orange tone को select करने के बाद उसकी saturation को कम करने के बाद luminous को बढ़ा दीजिएगा ताकि आपके face में shine आ जाए उसके बाद आपको blue tone में जाने की बाद उसकी saturation को कम करना है and hue को भी minus करना है saturation थोड़ी से ज़्यादा कम कीजिएगा and hue को थोड़ा सा कम minus कीजिएगा इसके बाद आपको back आना है and temperature को थोड़ा सा minus के तरफ ले जाना है ताकि आपके image में एक blue सी tone आपाए and आप हो सके तो vibrance option जो मिलता है आपको इसको increase करने के बाद saturation को थोड़ा सा कम कर दीजिएगा and यहाँ पर आपके अच्छी कासी blue tone आ जाएगी इसके बाद second option में move करिएगा clarity को बढ़ाईएगा and deh option मिलेगा उसके बाद second तो उस option को आपको थोड़ा सा minus करना है and ध्यान रखें कि आपको यह option थोड़ा सा ही minus करना है जादा minus नहीं करना है उसके बाद आपको wignet option में जाना है and इसकी wignet को कम कर देना है and feather को आपको full कर देना है इसके बाद आप एक option में और जाएगा जो कि है details वाला option इस option के अंदर जाने के बाद sharpening को आपको बढ़ा देना है ताकि आपका image ultra HD हो जाए details को full कीजिगा noise reduction को थोड़ा थोड़ा से बढ़ा दीजिगा दोनों वाली उसके बाद details and smoothness बिल्कुल full and यहाँ पर हो जाएगा हमारा image ready and ready होने के बाद अब आपको अपना image ready करना है and मुझको instagram पर tag करना है and वहाँ पर जाने के बाद मुझको follow भी कर लेजिगा and I hope कि आज कर वीडियो आप लोगों को पसंद आया होगा वीडियो पसंद आया होगा तो वीडियो को लाइक जूरो करना and मैं मिलता हूँ इसकी सिन नेक्स्ट वीडियो में तो